Sunrisers Hyderabad Indian Premier League की वो टीम जिसके चाहने वाले बहुत हैं। दूसरी टीम्स के फैंस भी इन टीम के लिए बुरा नहीं चाहते। IPL से जुड़ने के बाद से ही इस टीम ने अपने प्रदर्शन से लोगों को प्रभावित किया और इनके इस प्रदर्शन में David Warner का बड़ा रोल था। कप्तान वार्नर ने टीम को फ्रंट से लीड किया, लगभग हर साल SRH के लिए सबसे ज्यादा रन बनाए। लेकिन फिर IPL 2021 के दौरान जाने क्या बिगड़ा कि वार्नर को दूध में पड़ी मक्खी की तरह निकाल फेंका गया, यहां तक कि उन्हें मैदान में आने से तक मना कर दिया गया था। इस बात से फैंस बिगड़ गए और फिर उन्हें स्टेडियम आने की अनुमति मिली। लेकिन भले ही वार्नर मैदान में आने लगे हों, उन्हें टीम में जगह तब भी नहीं मिली। बीच सीजन ही उनसे कप्तानी छीन ली गई और फिर Kane Williamson बने SRH के नए कप्तान। और इसके बाद जैसा कि होना ही था, वार्नर को रिलीज कर दिया गया। फ्रेंचाइजी ने विलियमसन के साथ अब्दुल समद और उमरान मलिक को रिटेन किया और फिर ऑक्शन में कई सारे अच्छे प्लेयर्स को भी अपने साथ जोड़ा। नए स्क्वाड के साथ ये टीम कैसा परफॉर्म करती है ये तो टूर्नामेंट ही बताएगा, लेकिन उससे पहले हम आपके लिए लाए हैं 2016 के चैंपियंस का एनालिसिस। अब इससे भी पहले एक गेमिंग ऐप की बात कर लेते हैं, Gamezy ऐप। Gamezy ऐप का लिंक हमने आपके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, उस पर क्लिक कीजिए, ऐप डाउनलोड कीजिए और कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कीजिए। Gamezy बहुत काम का और कमाल का ऐप है और हर रोज 5 करोड़ जीतने का मौका है। साथ ही साथ अगर आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हैं तो आपको 100% का बोनस भी मिलेगा। और इतना ही नहीं, आप गेम के सेकंड पार्ट में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं सनराइजर्स के स्क्वाड से। कप्तान Kane Williamson, अब्दुल समद और उमरान मलिक को रिटेन करने के बाद फ्रेंचाइज मेगा ऑक्शन में गई और वहां कई सारे अच्छे प्लेयर्स खरीदे। इस खरीदारी के बाद ये टीम कुछ इस तरह दिखती है। बल्लेबाज Kane Williamson, Aiden Markram, Shashank Singh, Ravi Kumar Samarth, Rahul Tripathi, Priyam Garg. Wicket keeper Glenn Phillips, Vishnu Vinod, Nicholas Pooran. Allrounder Abdul Samad, Marco Jansen, Sean Abbott, Abhishek Sharma, Washington Sundar. गेंदबाज Umran Malik, Saurabh Dubey, Romario Shepherd, Fazal Haq Farooqi, Jagdish Suchith, Shreyas Gopal, Kartik Tyagi, T Natarajan, Bhuvneshwar Kumar. SRH का पिछला सीजन कैसा था? Sunrisers Hyderabad अच्छा परफॉर्म करने वाली टीम है। इस टीम के पास विस्फोटक ओपनिंग और बढ़िया गेंदबाजी हुआ करती थी। साल 2016 में चैंपियन बनने के बाद इस टीम ने लगातार प्लेऑफ में जगह बनाई, लेकिन IPL 2021 सीजन में टीम का प्रदर्शन बहुत खराब रहा और ये प्लेऑफ तक नहीं जा पाए। टीम पॉइंट्स टेबल में सबसे नीचे नंबर 8 पर रही। अपने 14 मुकाबलों में हैदराबाद ने कुल 3 मैच जीते और 11 हारे थे। इसके साथ टीम कई विवादों में भी रही।
IPL में Sunrisers Hyderabad. Sunrisers Hyderabad की IPL एंट्री 2013 में हुई। टीम ने आते ही धमाकेदार शुरुआत की। श्रीलंकाई लेजेंड कुमार संगकारा की कप्तानी में टीम ने अपने पहले ही सीजन में प्लेऑफ में जगह बनाई। टीम पॉइंट्स टेबल में नंबर चार पर रही। वहीं अगले दो सीजन टीम प्लेऑफ में जगह नहीं बना पाई। टीम का सफर नंबर छह पर खत्म हुआ। 2013 प्लेऑफ, 2014 लीग स्टेज, 2015 लीग स्टेज, 2016 चैंपियन, 2017 प्लेऑफ, 2018 फाइनल, 2019 प्लेऑफ, 2020 प्लेऑफ, 2021 लीग स्टेज। अब Sunrisers Hyderabad के ऑक्शन के हाल पर आते हैं। Sunrisers Hyderabad फ्रेंचाइज अड़सठ करोड़ के पर्स के साथ मेगा ऑक्शन में पहुंची और यहां टीम ने बीते सीजन में दिखी अपनी सबसे बड़ी कमी यानी कि मिडल ऑर्डर को दुरुस्त किया। फ्रेंचाइज ने कई सारे मिडल ऑर्डर बल्लेबाज अपनी टीम के साथ जोड़े, जिसकी वजह से टीम की बल्लेबाजी अब काफी गहरी नजर आती है। फ्रेंचाइज ने निकोलस पूरन पर 10 करोड़ पिछहत्तर लाख, वॉशिंगटन सुंदर पर 8 करोड़ पिछहत्तर लाख, राहुल त्रिपाठी पर 8 करोड़ 5 लाख रुपए खर्च किए हैं। हालांकि इसके चलते उनकी बॉलिंग थोड़ी सी कमजोर हुई है। साथ में टीम के लिए ओपनिंग कौन करेगा ये भी चर्चा का विषय बना हुआ है। ताकत, बीते कई सालों से सनराइजर्स की ताकत उनकी गेंदबाजी मानी जाती थी। टीम के पास पेस और स्पिन दोनों डिपार्टमेंट में अटैकिंग गेंदबाज हुआ करते थे, लेकिन इस साल टीम थोड़ी सी अलग है। IPL 2022 में हैदराबाद की ताकत उनकी बल्लेबाजी होने वाली है, क्योंकि टीम ने Kane Williamson, Rahul Tripathi, Nicholas Pooran, Aiden Markram जैसे भरोसेमंद बल्लेबाजों को टीम के साथ जोड़ा है। लेकिन समस्या ये रहेगी कि इन मिडिल ऑर्डर बल्लेबाजों के बीच टीम के लिए ओपनिंग कौन करेगा। हैदराबाद के लिए ओपनिंग में Jonny Bairstow और David Warner की कमी को पूरा करना बहुत मुश्किल काम होगा। कमजोरी, बीते सालों तक जो हैदराबाद की ताकत होती थी वो इस सीजन उनकी कमजोरी है, यानी कि गेंदबाजी। ऑक्शन में फ्रेंचाइज ने मिडल ऑर्डर को दुरुस्त करने में इतना पैसा लगाया कि अपनी गेंदबाजी को भूल गए। हैदराबाद की गेंदबाजी में अनुभव की कमी साफ दिखती है। टीम के स्पिन डिपार्टमेंट की बात करें तो राशिद खान की जगह को भरने के लिए टीम में जगदीश सुचित और श्रेयस गोपाल को लाया गया है। वहीं पेस अटैक को संभालने के लिए अनुभवी भुवनेश्वर कुमार और टी नटराजन हैं, लेकिन उनकी फिटनेस टीम के लिए चिंता का विषय रहेगी। Sunrisers Hyderabad की playing eleven playing eleven Kane Williamson, Abhishek Sharma, Rahul Tripathi, Aiden Markram और उसके बाद Nicholas Pooran, Washington Sundar, Abdul Samad, Jagdish Suchith, T Natarajan, Bhuvneshwar Kumar और उमरान मलिक। अब प्लेऑफ के चांस की भी बात कर लेते हैं। IPL 2022 में अच्छा खेलकर हैदराबाद अपना बीता साल भुलाना चाहेगी। इस बार फ्रेंचाइजी ने अपने मिडिल ऑर्डर पर खूब पैसा खर्च किया है। इनकी गेंदबाजी इस साल थोड़ी कमजोर नजर आती है, लेकिन अगर हर खिलाड़ी अपना रोल बखूबी निभा दे तो सनराइजर्स आराम से प्लेऑफ में पहुंच सकती है। तो ये थी Sunrisers Hyderabad का टीम प्रीव्यू। और अब आपके लिए एक ज़रूरी बात ये है कि IPL अब जल्द शुरू होने वाला है और Lallantop SPORTS की कवरेज भी IPL में आपके लिए वहां मैच से पहले और बाद का पूरा हाल हम लेकर आएंगे। हमारे साथ जुड़ना ना भूलिए और देखते रहिए Lallantop SPORTS. शुक्रिया।